दोस्तों, इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे Number Series के पांच वो सवाल जिनको सॉल्व करने में अच्छे अच्छों की हालत हो जाती है खराब। तो ये पांच सवाल आपके सामने हैं, आप इनको सबसे पहले सॉल्व कीजिए। मैं चाहूंगा कि आप वीडियो को एक बार पॉज करें और खुद से इसको एक बार ट्राई करें। इन सारे सवाल को ट्राई करने के बाद वन बाय वन हम इनको डिस्कस करते हैं। तो होपफुली आपने वीडियो को पॉज किया और इन सवालों को ट्राई किया। चलिए अब हम इनको करते हैं डिस्कस। पहला सवाल, तो पहला सवाल है ये one thirty seven thirty seven seventy three two one seven, right. One से लेकर थर्टी सेवन तक जब हम गए तो हमने यहाँ पर देखा कि यहाँ पर हमने छत्तीस ऐड किया, थर्टी सिक्स, ठीक है। यहाँ पर कुछ ऐड ही नहीं हुआ, मतलब प्लस जीरो लिख सकते हैं इसको। यहाँ कितना ऐड हुआ है अगर मैं इसमें देखूं तो यहाँ ऐड हुआ है this is six and this thirty six, again thirty six, okay. यहाँ अगर देखें तो कितना ऐड हुआ है, this is four and four forty, one forty four. तो इसे देखकर आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा होगा सिवाय एक बात के कि ये सारे के सारे नंबर परफेक्ट स्क्वायर हैं। जैसे कि ये नंबर जो है सिक्स का स्क्वायर है, ये नंबर ट्वेल्व का स्क्वायर है, ये नंबर जीरो का स्क्वायर है और ये नंबर भी सिक्स का स्क्वायर है। इतना तो कर लिया, लेकिन इसके बाद भी आप फंस गए। क्यों फंस गए? क्योंकि आपने देखा कि सर यहाँ तो ये दोनों में प्लस सिक्स है, सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व है, लेकिन यहाँ पर सर हो रहा है माइनस सिक्स। तो minus six plus six plus six, तो आगे क्या करें, माइनस सिक्स करें या प्लस सिक्स करें, कुछ समझ नहीं आ रहा। तो देखो आपको यहाँ पर सिंपल सी एक बात सोचनी है कि अगर ये तीनों प्लस सिक्स होते तो कंसिस्टेंसी यहाँ पर आ जाती है, पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक पैटर्न हमें यहाँ मिल जाता। ये प्लस सिक्स क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि यहाँ पर छह और आपने जीरो लिखा है। लेकिन आपको ये भी सोचना है कि माइनस ए का जब हम स्क्वायर करते हैं तो वो ए स्क्वायर के बराबर ही तो होता है, राइट। किसी नेगेटिव नंबर का स्क्वायर करो या उसी के पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर करो, बात तो एक ही है। तो जहां पर हम इसको छह का स्क्वायर लिख रहे हैं छत्तीस को, अगर हम इसको माइनस सिक्स का स्क्वायर लिख दें तो चीजें एकदम सेट पैटर्न में चली जाएंगी। माइनस सिक्स से जीरो आने पर क्या हो गया, प्लस सिक्स ही तो हुआ। तो this is plus six plus six plus six, तो यहाँ भी प्लस सिक्स होना चाहिए, यानी कि एटीन का square which is what three twenty four, three twenty four अगर मैं यहाँ पर ऐड करूंगा तो आंसर आ जाएगा फाइव फोर्टी वन, पांच सौ इकतालीस। यस, बात समझ में आई। पहला सवाल जबरदस्त, एकदम बेहतरीन वाला। चलिए सेकंड क्वेश्चन ये था। देखो आपको सारे क्वेश्चन ट्राई जरूर करने हैं because बाद में आपको कमेंट्स में अपना अपना स्कोर भी टाइप करना है कि आप पांच में से कितने कर पाए। Let it be zero one two, कितना भी आप कर पाए वो स्कोर आपको टाइप जरूर करना है।
तो फोर से वन हुआ, वन से फाइव, फाइव से टेन, टेन से ट्वेंटी। आपने कहा सर यहाँ तो बहुत अच्छा लग रहा है कि पांच का डबल दस हो गया, दस का डबल बीस हो गया, लेकिन सर यहाँ पर तो कोई रिलेशन ही नहीं है ऐसा, ये तो इसका वन फोर्थ है और ये इसका फाइव टाइम्स है, तो कोई भी सिस्टमेटिक कोई भी पैटर्न यहाँ पर नहीं। तो आपको किस तरीके से सोचना है, देखो यहाँ पर जो लॉजिक है वो इस तरीके से है कि प्रीवियस दो नंबर का जो सम है वो ये वाला नंबर पांच, लेकिन फिर आप कहेंगे सर वन प्लस फाइव यहाँ पर सिक्स आना चाहिए था जो कि नहीं आया, है ना। तो हुआ क्या है यहाँ पर प्रीवियस सारे टर्म्स को ऐड करके ये नंबर आया टेन, तो पांच प्लस एक प्लस चार, तो पांच प्लस पांच ये दस हो गया, ठीक है। और ऑब्वियसली देखो इनका सम दस है, इनका सम दस है, तो दस प्लस दस ये बीस हो जाएगा। भाई इन सभी को ऐड करोगे तो ये दस पहले से ही था, ये भी दस था, तो दस प्लस दस बीस आ गया। और यहाँ पर इसका डबल ही आने वाला है, क्यों? क्योंकि ये बीस है और इन सब का सम बीस है, बिकॉज इन सब का सम बीस है तभी तो ये बीस आया था, राइट। तो ये बीस प्लस ये बीस, टोटल कितना हो जाएगा चालीस, तो इसका आंसर क्या हो गया चालीस हो गया, ठीक। चलो तीसरा सवाल देखते हैं। तीसरा सवाल था ये three one one three twenty seven. तो आपने देखा कि सर यहाँ पर वन से मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई हो रहा है और यहाँ सर थ्री से मल्टीप्लाई हो रहा है। ये तो कोई मल्टीप्लाई ही नहीं हो रहा, ये तो उल्टा डिवाइड हो गया इसमें थ्री से, है ना, यहाँ पर तो थ्री से डिवाइड हो गया। तो कुछ समझ नहीं आ रहा sir, divide by three one three three क्या है, कुछ नहीं पता नहीं। देखो लॉजिक तो यहीं से मिलेगा, सॉरी यहाँ पर थ्री स्क्वायर से मल्टीप्लाई हुआ है नाइन से, तो इसी से लॉजिक निकल कर आएगा। देखो पैटर्न तो यही है, तीन का जो है फैक्टर आपको कैच करना है। यहाँ पर वन से मल्टीप्लाई हुआ, यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई हुआ, यहाँ नाइन से मल्टीप्लाई हुआ, विच इज थ्री का square. Now I can write this number as three square, this number as three power one and this number is three power zero. भाई वन को थ्री की पावर जीरो लिख सकते हैं ना। और यहाँ पर अगर हम देखें तो this is one third, one third हुआ इसका, वन थर्ड को मैं लिख सकता हूँ थ्री की power minus one. Yes, one by three को थ्री की पावर माइनस वन भी लिख सकते हैं। तो पावर एक एक बढ़ती जा रही है, माइनस वन से जीरो, जीरो से वन, वन से टू, तो टू के बाद क्या आएगी, थ्री आएगी। So three cube is what twenty seven, और twenty seven into twenty seven, twenty seven का स्क्वायर सेवन ट्वेंटी नाइन, राइट। तो seven twenty nine is correct answer. समझ गए बात को? चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर फोर ये था, four five eighteen forty one seventy three, बहुत सारे टर्म्स यहाँ पर दिए गए, राइट। तो चलिए यहाँ पर डिफरेंस अगर हम देखें तो डिफरेंस कितने का है, वन का, यहाँ डिफरेंस है थर्टीन का, यहाँ डिफरेंस कितने का है ट्वेंटी थ्री का, राइट। ये डिफरेंस कितने का है, थर्टी टू का डिफरेंस है, ये डिफरेंस कितने का है फोर्टी का डिफरेंस है, ये डिफरेंस कितने का है फोर्टी सिक्स का डिफरेंस है, ये पता नहीं। चलो बहुत सारे डिफरेंसेस मिल गए, इनमें कोई भी पैटर्न नजर नहीं आता, तो the only way is to go for the double difference. Double difference देखें तो यहाँ पर कितना बारह ऐड हुआ, यहाँ पर कितना ऐड हुआ दस ऐड हुआ, यहाँ कितना ऐड हुआ नाइन ऐड हुआ, यहाँ कितना ऐड हुआ एट ऐड हुआ, यहाँ सिक्स ऐड हुआ।
अब आपको 12 10 9 8 6 में कोई पैटर्न नजर नहीं आता। अगर ये 12 10 8 6 होते तो आपको पता चल जाता है सारे के सारे कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर है, लेकिन बीच में 9 ने आकर गेम बिगाड़ दिया, राइट। तो अगर आप फिर से भी डबल डिफरेंस देखोगे तो यहाँ पर 2 है, यहाँ पर 1 है, यहाँ पर 1 माइनस वन है, यहाँ माइनस वन, यहाँ माइनस टू, यहाँ माइनस टू, कुछ समझ नहीं आएगा, माइनस टू वन वन टू, है ना। तो ये कोई पैटर्न है ही नहीं। तो आपको यहाँ पर फिर से थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स सोचना है। इन नंबर्स में अपने आप में एक पैटर्न है कि ये सारे के सारे नंबर्स, आप देखो 12 आया, 11 नहीं आया, 10 आया, 9 आया, 8 आया, 7 नहीं आया। तो बीच में 11 और 7 क्यों मिस हो गए? Because they were prime numbers. तो प्राइम नंबर्स को छोड़कर जितने भी नंबर्स होते हैं ना, तो उनको क्या बोला जाता है? Composite numbers. So these 12, 10, 9, 8, 6, these are what? This is a series of composite numbers. आपको प्राइम नंबर्स की सीरीज तो कई बार Number Series के क्वेश्चंस में देखने को मिलती है, लेकिन कॉम्पोजिट नंबर की सीरीज भी हो सकती है। तो 6 के बाद आता है 5 जो कि प्राइम है, उसको हम नहीं लेंगे। फिर उसके बाद आएगा 4, 4 को कंसीडर करेंगे। So this is what 50, 50 add किया तो आंसर हो गया 209। ठीक है, 209 इज करेक्ट आंसर। पांचवा सवाल ये रहा, 482.25.125, कुछ समझ नहीं आ रहा देखकर, भाई गौर से देखो, अगर समझ नहीं आ रहा तो एक बार फिर से पूरी सीरीज को एक बार में देखो। सिर्फ हमारा देखो, हमारा जो है कई बार गलती होती है कि हम दो टर्म्स में ही उलझ के रह जाते हैं कि इसमें क्या करें, फिर इसको अलग से देखेंगे, फिर इसको अलग से देखेंगे। मैं कह रहा हूं कि कई बार सीरीज को हमें ओवरव्यू भी एक बार देखना पड़ता है कंप्लीट। तो अगर हम इसको कंप्लीट देख रहे हैं तो आपको एक चीज नजर आएगी कि ये जो 2 है वो क्या है, कैसे आएगा। 4, जब 8 को हम 4 से डिवाइड करेंगे तो 2 आएगा। तो this is nothing but previous two terms का डिवीजन। तो इसके प्रीवियस टू टर्म्स से 8 एंड 4, 8 को 4 से डिवाइड कर दिया 2 आ गया। 2 को 8 से डिवाइड करेंगे तो कितना आता है, 1/4, and 1/4 is nothing but 0.25, right. इसी तरीके से 0.25 को 2 से डिवाइड करेंगे तो इसका हाफ होगा 0.125, which is there in the series. इसके बाद 0.125 को डिवाइड करेंगे 0.25 से, कितना आएगा, ये नंबर डेफिनेटली इसका डबल है तो it is 1/2, 1/2 का मतलब 0.5, तो द आंसर इज 0.5, राइट। तो ये थे पांच सवाल, और साथ ही साथ एक ये सवाल है ना, एक बोनस क्वेश्चन है, होमवर्क क्वेश्चन, ठीक है। ये भी हल्का सा Tricky क्वेश्चन है और इसका आंसर आप सभी को कमेंट्स में देना है। तो ये पांच Tricky क्वेश्चंस मैंने आपको कराए, इन पांच में से आप कितने कर पाए थे, अपना अपना स्कोर कमेंट्स में जरूर टाइप करें, ठीक है। और ये सेशन आपको कैसा लगा ये भी बताएं, अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, राइट। और आप अगर चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही शानदार वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.